आज की एक कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, एक कहानी बहुत ही ज्यानवर्दक कहानी है, जो लोग इस कहानी को पूरे मन से और दिल से सुनते हैं, उसके घर में कभी भी कोई कलेस उत्पन नहीं होगा, उसके घर में हमेशा सूख और सांती बनी रहेगी, उसके घ कुना ही होगा कि जिसके घर में रोज जगड़े होते हैं रोज क्लेस होते हैं उस घर में कभी भी बरकत नहीं होती उस घर में कभी माता लच्छमी का आगमन नहीं होता और जिसके घर में सुक सम्रीदी की आगमन होती है और माता लच्छमी का निवास उसके घर पे सदा बना ुश्राइतै। इस कहानी को सुनने के बाद हमको ये पता चल जाएगा कि घर में लडराइज जगड़े क्यूं नहीं करना चाहिए. जिसके घर में लडराइज जगड़े होती हैं वह उन जगड़ों को कैसे रोक सकता है ,। क्योंकि घर में सुक सांती का होना बहुत को यह मोर और मोरणी हो जाएं चैनल को subscribe करके वेल आइकंग को प्रेत करना ना भूलें। चलिए कहानी सुरूर करते हैं। एक जंगल में एक मूर और मोरनी रहते थे मोर और मॉरनी बहुत ही हसी खुसी जंगल में रहा करते थे। एक दिन मौरनी मॉर से कहती है। कि पिया जी हमें यहां से चलना चाहिए हमें वहां चलना चाहिए जहां हमारे समाज के लोग राते हैं काफी सारे मोर और मोर्नी राते हैं हमें वहां चलना चाहिए मोर मोरनी से काता है कि पिर ये अगर हम वहाँ चलेंगे तो लड़ाई जगड़े होंगे हम दोनों ही जंगल में कितना सुकुन से राते हैं हमें वहाँ जाने की क्या जोर्रत है लेकिन मोरनी जीत करने लगती है तो मोर भी मान जाता है मोरनी के जीत करने पर वे दोनों उड़कर एक नगर में आ जाते हैं उस नगर का राजा पसु पंच्छियों की भासा को असानी से समझता था उस राजा ने कराव सास्तर की पढ़ाई की थी कराव सास्तर का मतलब ही यही होता है कि पसुपक्षियों की भासा को समझ पाना वह राजा सभी परकार के पसुपक्षियों का आवाज को समझ पाता था हर जिव जन्तु के आवाज को वह बखुबी समाजता था कि वह क्या कह रहा है दोनों मोर और मोरनी उसी नगर में आ जाते हैं एक दिन की बात है राजा आपने राणी से काता है कि हे राणी मुझे बहुत तगड़ी भूख लगी है आप मुझे भोजंग खिला दीजिए राजा की राणी 36 परकार की भोजन बना करके एक हाथ में पानी का लोटा और दूस रही थी तो एक चीटी चावल के टुकड़े लेकर वहां से जाने लगती है राजा बैठा इन सब घटना को देख रहा था उस चीटी के पास में तुरंथी एक बड़ा चीटा आता है और वह चीटा उस चीटी से खाता है कि हे प्रिये यह चावल का टुकड़ा मुझे दे चीए और तुम वापस जाओ उस राजा के थाली से दूसरा चावल का टुकड़ा लेकर आओ उनकी बातों को राजा पूरी तरह से सुन रहा था क्यूंकि राजा हर जानवर पसु पंच्छों की भासा को समझ सकता था तो राजा वहीं बैठा सुन रहा था कि चीटा चीटी से कहता है नहीं पाता चलेगा चीटी फिर जाने की कination То करती है लेकिन आधे रास्ते से वापस चल यती है चीटा फिर चीटी से कहता है कि देखो लगता है राजा हमारी बात को समझ रहा है राजा ने हमारी बातों को सुन लिया है इसलिए वो हमें ही देख रहा है चीटी चीटा से कहती है अगर राजा ने हमारी बातों को सुन लिया है अगर ये बात राजा किसी और को बताएगा तो उसी समय पत्थर का बन जाएगा राजा चीटा और चीटी की बात को वह खुबी सुन लेता है और समझ लेता है राजा इस बात को सुनकर हसने लगता है राजा को हसी आने लगती है जैसे ही राजा को हसी आती है उधर राजा की राणी रसोई से बाहर आती है वह जैसे ही रसोई से बाहर निकलती है राजा उसे हस्ता हुआ दिखाई देता है रानी राजा को हस्ते हुए देखकर सोचने लगती है कि सायद मुझसे कोई गलती हुई है इसलिए राजा साब हस रहे है राणी राजा के पास आती है और कहती है कि यह माराज क्या मुझसे कोई पाप हुआ है क्या मुझसे कोई गलती हुई है कि आप इतने जोड़ों से हस रहे हैं राजा राणी से कहता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मुझे बस यूँ हसी आ गई राणी जीद करने लगती है और कहती है आपको मुझे बताना पड़ेगा कि आप क्यों हस रहे थे राजा बार बार मना करता है क्योंकि राजा को पता था क्योंकि चीटी ने कहा है कि अगर मैं चीटी वाला बात किसी को बताऊंगा तो मैं पत्थर का बन जाऊंगा इसलिए राजा रानी को ये बात नहीं पताना चाहता था लेकिन रानी बार बार जीत करती है और कहती है कि आपको मुझे बताना ही पड़ेगा कि आप क्यों हस रहे थे अगर आप मुझे सच्चा प्रेम करते हैं अगर आप मुझे अपना रानी समझते हैं तो आपको ये बताना पड़ेगा कि आप क्यों हस रहे थे अब राजा बड़ा ही धर्म संकट में पड़ जाता है राजा सोचता है अगर मैं ये बात राणी को बताऊंगा तो मैं पत्थर का बन जाऊंगा और फिर सोचता है अगर मैं नहीं बताऊंगा तो राणी का विश्वास खतम हो जाएगा राणी बहुत जित करने लगती है कहते हैं न कि तिर्या हट और बाल हट बहुत तगड़ी होती है इन दोनों हट से हमेशा बच के रहना चाहिए राणी के तिर्या हट के सामने राजा को छुखना पड़ता है और राजा राणी से कहता है कि ठीक है अगर ये बात मैं आपको बताऊंगा तो बात मैं आपको पच्ताना पड़ेगा रानी कहती है कि अभी तो आप कह रहे थे कि कोई बात नहीं है अभी आप कह रहे हैं कि मुझे पच्ताना पड़ेगा राणी काती है कि जरूर कोई तगड़ी बात है और राणी और ज़्यादा जित करने लगती है तब राजा कहता है ठीक है अगर आप नहीं मान रही है तो चलिए मैं किसी जंगल में आपको ये बात बताऊंगा राजा राणी रच पे सवार हो करके जंगल के लिए निकल जाते हैं जैसे ही वो घंगोर जंगल में पहुँच जाते हैं तब राजा सारी बात राणी को सुनाने लगता है जैसे ही राजा थोड़ी थोड़ी बात राणी को सुनाते गया वैसे वैसे वो धीरे धीरे पत्थर क का बनता गया जैसे राजा आध Crowd रादी को सुनाई और पत्थर का हो गया राजा फिर आधि मेर का दा रहा हूं तुम बाद में बहुत पस्टा ऊप्सें लेकिन भारी भर कम पत्थर कैसे हिला पाती एक की राजा बहुत ही भारी के राजा पत्थर का बँन जाता है और उधरर्णानी सर्पटक्कर रोती हैं चाथी पीट यह करती है और किसी जिव जनतु से सहायता के लिए गोहार करती है इस इन सब कहानी को lodberry बखोल भी देख रहे से हम जंगल में कितना खुसी-खुसी रह रहे थे वहां से हम यहां चले आए मोरनी मोर से कहती है कि प्रिये यह रानी बहुत दुखी हो रही है हमें इसकी साहता जरूर करने चाहिए यह इतना बिलाब कर रही है इसकी ज्यादा तो साहता हम नहीं कर सकते लेकिंग कम से कम इसक विश्वास तो हम दिला ही सकते हैं यहीं सोचकर मोर और मोरनी उस राणी के पास जाते हैं और जाकर के राणी से कहते हैं कि राणी साहिबा जो हुआ वो तो गलत हुआ लेकिन आप जरा धीरज रखिए अपने आपको थोड़ा समालिये आपके पीछे पूरा राज यह है क्योंकि अब तो मेरा संसार ही उजर किया है क्योंकि मेरा पती परमेशवर पथर का बन चुका है अब मैं क्या करूं राणी के यह बात सुनते ही उधर मोरनी के मुख से यह निकल जाता है कि राजा पथर के कैसे हो गए राजा तो इंसान थे अच्छे भले थे लेकिन यह प पथर का बन जाती है और जब राणी पथर की हो जाती है और राजा तो पथर का हो ही चुका था जब दोनों पथर के हो जाते हैं उधर मोर मोरनी को चिंदा सताने लगती है उधर मोर और मोरनी बहुत दुखी हो जाते हैं मोर मोरनी को यह चिंदा सताने लगती है कि यह पिठर का अबी हैं। मॉर्मुर्नी सबस्कता है कि हम पर यह सबस्क्राइए से क्या फाइदा है यह संकट तो धर्ति के किसी भी कोने में हमारा पिछा नहीं छोड़ेगा यह खत्रा तो हमेशा हमारे उपर मन राते रहेगा और जाने अन जाने में भी हमारे मुख से यह निकल गई तो हम भी पत्थर का बन जाएंगे इसी बात को लेकर मौर मर्नी बहुत दुखी हो जाते हैं बहुत चिंस्तित हो जाते हैं राध दिन उनको यह दुख खाया जाता यह सोचकर वह और न भूजन करतें और चैंसी उस रहता थեղर हमारे मुख से निकलना जाए यदि हमारे मुख से यह बात भूल कर भी निकल गई तो हम दोनों पती-पत्नी पत्थर का बन जाएंगे यही सोचकर मोर ने दिमाग लेगा है कि यदि मैं सारे चीटुों को खोतम कर दूं तो ये सब खतम होता सकता है क्यूंकि सारा कार स्टीと के मोर मोरनी का इतना आतंख हो गया था कि सभी चीटिया डर के मारे और बिल खोद के धरती के अंदर जाके छिप गई मोर और मोर्नी ऐसी निगरानी रखते कि उन्हें जहां भी चीटि दिखती तुरन दबोच लेते कोई भी चीटि मोर और मोर्नी के इसा तंग की वज़े से बाहर ही नहीं आते थे सभी चीटियों ने जमिन के अंदर अपना बिल बनाना शुरू कर दिया और जमिन के अंदर ही जाकर बैठ जाती काफी समय बीतने के बाद चीटियों को भूख सताने लगी क्यूंकि भोजन तो बिल में बिलता नहीं भोजन तो बाहर मिलता है अब जैसे भोजन लेने के लिए चीटि बाहर आती मोर उसे दवोच लेता और उसे जान से मार देता एक चीटि और एक चीटा बिल के अंदर भोजन के मारे तडबते हुए सीरी हरी विष्णू का जोड़दार भजन करने लगे भक्त सब्सक्राइब काते हैं की चीटी चीट जो तुम्हें मांगना है मांग सकते हो हम तुमारे भक्ती से परसाद है क्यूंकि चीटा और चीटी में निरन Erik भक्ति कि थी नहीं कोई जलगरहं किया और नहीं कोई अन इसलिए भगवान विश्णू बहुत जल्दी परसन हो गये और आकर कहने लगे कि यह चीटा चीटी जो तुम्हें मांगना है मांग सकते हो हम तुम्हारे भक्ति से बहुत परसन है उधर चीटा और चीटी ना जाने कितने दिनों से भूखे और प्यासे थे दोनों एक ही बात काते हैं कि है प्रभू अगर आप हमें वर देना चाहते हैं तो हमारे पेट में गाठ लगा दीजिए उन्होंने सोचा अगर हमारा पेट ही नहीं होगा तो हम बाहर क्यों जाएंगे और मोर मोरनी हमें नहीं खाएंगे इसलिए उन्होंने मांगा कि है प्रभू हमारे पेट में गाठ लगा दीजिए भगवान विष्णू कहते हैं तथा आस्तु और चीटियों के पेट में गाठ लगी हुई है चीटियों का पेट नहीं होता फिर चीटा और चीटी भगवान विष्णू से कहते हैं कि है प्रभू हमारे पेट में त इसे ही देखेंगे हमें मार देंगे भागवान विष्णू चीटा और चीटी मोर के समक्षाते हैं भागवान विष्णू मोर से कहते हैं कि हे मोर तुम चीटियों का सिकार करना बंद करो इसमें चीटियों का कोई दोस नहीं है जो दोसी था वो राजा था क्यूंकि राजा न में भी वह सक्षम था उन पसुपक्षियों का वह रूप धारंग किया करता था और जब वह राजा रूप धारंग करता था तो उन पसुपक्षियों के साथ संभोग भी किया करता था और जब वह पसुपक्षी गर्भ धारंग करते थे तो उन्हें छोड़ करके यह इंसान ब प्रबोर अगर इस बात को हम किसी और से कहें जो क्या हम पथर का बन जाएंगे सिरी हरी विष्णू कहते हैं कि तुम्हारा ये सरप समाप्थ हो चुका है तुम्हें किसी से काने पर कोई फरक नहीं पड़ेगा आप किसी से भी कह सकते हैं तुम्हारे उपर से एक खात्रा टल चुका है मोर और मोरनी बड़ी परसन हो जाते हैं, उनका खुसी का कोई ठीकाना नहीं था, सीरी हरी विस्नु अंतर ज्यान हो जाते हैं, वह चले जाते हैं, और इधर मोर मोरनी का खुसी का कोई ठीकाना नहीं था, अगर किसी जानवर को, किसी पसु को खुसी होती है, तो वह जूमने लगता है नाचने लगता है यही बात मौर के साथ हुआ मौर को जब पता चला क्योंके उपर से खत्राय टल कुक्षू का है तो आ खुष की में लगा जोड़दार नाचने लगा उसकी खूष का कोई ठीकाना नहीं था वह खूष कंवारे पागल हो रहा था फिर जैसे ही मोर खुसी के मारे अपने पैरों के नीचे देखता है कि फटे बदसूरत पैर मोर के बने हुए थे मोर अपने पैरों को देखकर रोने लगता है मोर सोचने लगता है कि पहले मेरे पैर इतने सुन्दर थे लेकिन आज इतने फटे और गंदे कैसे है मेरा पूरा बदन सुन्दर है लेकिन मेरा पैर इतना फटे और वधसूरत कैसे है मोर के पेरों का फटने का कारण चीटी खाना था क्योंकि उसने बहुत सरे चीटी मार मार कर खाई थी और मोर ने भी खाई थी इसलिए उनका पेर फट गए आज भी कोई इंसान अगर चीटी खाता है तो उसके सरीर में छोटे छोटे दाने बन जाते हैं यदि आप ज्यादा मातरा में चीटी खाऊगे तो आपका बदन भी भटने लगेगा साप के चली क्यों छोड़ता है क्योंकि साप चीटी खाता है और इसलिए उसका सरीर भटकर उतर जाता है अलग हो जाते हैं इसी तरह मोर के पेर भी भट गए थे वह बदसुरत हो गए थे इसलिए मोर अपने पेरों को देख कर जोर-जोर से रोने लगा मोरनी मोर को धीरज रखवाती है और कहती है जो हुआ वो तो हो गया रोने से क्या होगा मोर नाचता और जोर-जोर से रोता इसलिए उसके आखों से आसु के धारा बार रहे थे मोरनी मोर को धीरच रखवाती और उसके आसु को नीचे घिरने से रोकती लेकिन रोक नहीं पाती मोरनी के हाथ तो है नहीं लेकिन अपनी चोव से एक-एक आसु को उठाती और अपने मुख में रखने की कोशिस करती लेकिन कितना अपने मुख में रखती सीधे मोरनी के पेट में चले जाते इस तरीके से हर बार मोरनी मोर के आसूओ को रोकती और मोर नाचता और खुब जोड़ोड से रोता मोर के आसूओ को देखकर और मोरनी के प्यार को देखकर भगवान सिरी हरी फिर से दरसन देते हैं मोर मोरनी को असिरवाद देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा प्रेम ऐसे इस सदय बने रहे इस असिरवाद के वज़े से अभी से असिरवाद समझिये या सराप इसकी वज़े से मोर कभी संभोग नहीं कर पाता क्योंकि मोर जब नाचता है उसके आखों से आशु गिरते हैं और उन आशुओं को मोर्नी चुकती है और उसी आशुओं के कारण मोर्नी गर्वती हो जाती है भागवान सिरीहरी मोर और मोरनी को असिर बात देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी भक्ती धन्या है और तुम धन्या हो एक समय ऐसा भी आएगा कि तुम्हारे पंग को हम मुकुट बना कर धारंग करेंगे इसलिए काते हैं कि जब सीरी कृष्णने के रूप में सीरी हरी धारती पे आते हैं तो वा मोर का पंख अपने मुकुट में धारंग करते हैं इस कहानी में बस इतना ही हम उमीद करते हैं कि आपको इस कहानी से कुछ सीखने को मिला हो